दुनिया का कोई न कोई कोना पिछले काफी समय से भेंकर जंक से जूज रहा है चाहे वरूस युक्रेण युद्ध हो या इसरायल हमास युद्ध या फिर नॉर्थ कोरिया सौथ कोरिया की तनातनी हर देश का कही न कही किसी न किसी से टकराव जारी है भारत की बात करें तो चीन पाकिस्तान पुराने प्रतिद्वंदी रहे हैं जिनके साथ किसी भी वक्त रिष्टे भिगड़ सकते हैं तीनो ही देश परमाडू संपन्ने देशों में शुमार हैं जिसको लेकर स्विडिश सिप्री की रिपोर्ट की माने तो भारत के पास पाकिस्तान की तुलना में अधिक परमाडू हत्यार है। भारत एक तरफ पाकिस्तान से मुकाबले के लिए परमाडू हत्यारों पर फोकस कर रहा है तो दूसरी तरफ लंबी दूरी तक हमले करने में सक्षम हत्यारों पर भी सोर दे रहा है। वज़े है कि भारत की ओर से लगातार मिसाइल लॉंच किये जा रहे हैं। भारत लगातार लंबी दूरी की मिसाइलों का टेस्ट कर रहा है। इन सब के बीच भारत की नुकलियर फॉलिसी जाननी भी बेहत जरूरी है। जिसके तहए भारत कभी भी एटॉमिक हत्यारों का पहले इस्तमाल नहीं करेगा। भारत की वल परमाडू हमला होनी के स्थिति में अपने परमाडू बमो का सहारा लेगा। बता दे कि दुनिया में नौ देशों के पास ही फिलहाल परमाडू हत्यार हैं ये देश अमेरिका, रूस, इंगलैंड, फ्रांस, चीन, भारत, पाकिस्तान, उफ्तरकोरिया और इस्राइल हैं इन सब ने मिलाकर 12,121 परमाडू हत्यार बनाये हैं जिन में से 9,585 मिलिटरी के हत्यार हैं इन में से 3,904 हत्यारों को मिसाइलों और विमानों में तैनात रखा गया है रूस के पास 4,380, अमेरिका के पास 3,708, चीन के पास 500, फ्रांस के पास 290, इंगलैंड के पास 225, भारत के पास 172, पाकिस्तान के पास 170, इसराइल के पास 90 और उफ्तरकोरिया के पास 50 इसे साब से देखें, तो भारत दुनिया का छटवा परमाडू हत्यार संपन्य देश है, अगर किसी भी देश ने परमाडू बटन दबा दिया, तो फिर जो तबाही मचे कि उसकी कलपना भी नहीं की जा सकेगी, ये तैह है कि फिर धर्ती जो उजडेगी, उसके बाद बचेगी भी या नहीं ये बड़ा सवाल होगा